जय श्री भोलेनाथ की जय हो। आज चलते हैं हम श्री कुकड़ेश्वर महादेव मंदिर, जो कि udaipur से लगभग 25 किलोमीटर दूर पहाड़ियों में बसा हुआ है। अभी सावन का महीना है, बरसात का सीजन चल रहा है, इसके लिए चारों तरफ आप देख रहे हैं हरियाली छाई हुई है। और ये कुकड़ेश्वर महादेव मंदिर इस पहाड़ को उतरने के बाद में वहाँ पे स्थित है। ये पहाड़ों का पानी देखिए, बरसात का मौसम होने के कारण पहाड़ों में से पानी रिस रिस कर आ रहा है। काफ़ी स्वच्छ पानी है, ऐसा लगता है कि पानी थोड़ा पी लेवें, इतना स्वच्छ पानी है। और चारों तरफ पहाड़ ही पहाड़, हरियाली। इस रास्ते को थोड़ा काट कर बनाया गया है ताकि आसानी से जा सके। पहले तो बहुत ही दुर्गम रास्ता था। आप फोर व्हीलर से जाते हो, टू व्हीलर से जाते हो, आपको अपने वाहन एक किलोमीटर दूर पार्क करना होता है। यहाँ पे ये बन रही है धर्मशाला, कुकड़ेश्वर महादेव धर्मशाला इसका नाम है। अभी निर्माणाधीन है, पूरी नहीं बनी है। बन जाने के बाद में लोग यहाँ प्रसादी वगैरह कर पाएंगे, रुक पाएंगे। यहाँ पे बरसात वगैरह आ जावे तो भी थोड़ी छाया मिलेगी। अब यहाँ से बहुत ही कम दूरी पर कुकड़ेश्वर महादेव मंदिर हम पहुँचेंगे। रास्ता बड़ा दुर्गम दुर्गम है, यानी कि पैदल जाते हैं तो भी थोड़ा सावधानी से चलना पड़ता है। पहाड़ी रास्ता है, जरा सा आप अगर ध्यान नहीं रखेंगे तो पत्थर से ठोकर लगकर आप नीचे गिर सकते हैं। यहाँ से थोड़ा नीचे उतरना पड़ेगा और वहाँ पे पानी का नाला भी आने वाला है। ये देखिए, एक पेड़ यहाँ पे रास्ते में ऐसे गिरा हुआ है, रास्ते को रोक के रखा है, लेकिन हम पेड़ के नीचे से निकलेंगे। इस पेड़ को ऐसे ही रहने दिया जाता है, कितना सुंदर लग रहा है देखिए पेड़। और यहाँ से साइड में से आप जा सकते हैं। कुकड़ेश्वर महादेव मंदिर के पास ये जो नाला बहता है, नाला आ चुका है। बहुत ही स्वच्छ पानी है यहाँ का, और पानी के अंदर बहुत सारी मछलियाँ देखने को यहाँ पे मिलती है। ये पैदल रास्ता है, अगर ज़्यादा बरसात होगी तो इस रास्ते के ऊपर से भी पानी गुजरता है, तो इसके ऊपर से ही हम जाएंगे। लेकिन नज़ारा देखने की बहुत इच्छा। देखो ये झरने जैसा लग रहा है, जैसे झरना बह रहा हो, पहाड़ों से पानी आ रहा है। हालांकि बरसात अभी नहीं है, लेकिन।